हेलो गाइस, कैसे हो आप लोग? उम्मीद करता हूँ गाइस आप लोग बहुत ही अच्छे होंगे। तो फ्रेंड्स, आज के इस video के अंदर हम आप सभी को एक ऐसे ट्रिक के बारे में बताएंगे जिसके बाद फ्रेंड्स अगर आप whatsapp पर किसी का भी मैसेज रीड कर लेते हो, अगर आप किसी का मैसेज पढ़ भी लेते हो तो वो सामने वाले को पता नहीं चलेगा कि आपने उसका मैसेज पढ़ा है। फ्रेंड्स, ऐसा होता है कि अगर आपको कोई भी मैसेज करता है और आपको वह मैसेज देखने के बाद उसके फ़ोन में blue tick आ जाता है, जिससे उस बंदे को पता चल जाता है कि आपने उसका मैसेज रीड कर लिया है। तो फ्रेंड्स, आज के इस video के अंदर हम आप सभी को बताएंगे कि आप अगर उसका मैसेज रीड भी कर लोगे तो फ्रेंड्स उसके फ़ोन में वो blue tick नहीं आएगा। तो फ्रेंड्स, video काफ़ी इंटरेस्टिंग होने वाला है, video में लास्ट तक जरूर से बने रहिएगा, video को स्किप बिल्कुल मत करिएगा वरना आपको कुछ भी समझ में नहीं आएगा। तो चलिए फ्रेंड्स, बिना टाइम वेस्ट के video को स्टार्ट करते हैं। इससे पहले अगर आपने अभी तक हमारे इस YouTube channel Tech India Pe को सब्सक्राइब नहीं किया है तो video को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करके नीचे दिए गए बेल आइकन को प्रेस करके ऑल के नोटिफिकेशन को ज़रूर से अलाउ कर दीजिए, क्योंकि मैं इसी तरह के वीडियोज़ लाता रहता हूँ जिसकी नोटिफिकेशन आप लोगों तक ज़रूर से पहुँचे। तो चलिए फ्रेंड्स, video को स्टार्ट करते हैं। सो फ्रेंड्स, इस ट्रिक को सीखने के लिए सबसे पहले आपको अपने whatsapp में जाना होगा। चलिए दोस्तों, यहाँ से मैं अपना whatsapp ओपन कर लेता हूँ। जी हाँ दोस्तों, देख सकते हो ये जो मेरा whatsapp है ये ओपन हो चुका है। ओपन होने के बाद गाइस आपको यहाँ पर से कुछ इस तरह का पेज देखने को मिलेंगे जहाँ पर चैट्स, स्टेटस, कॉल्स ये सारे ऑप्शन देखने को मिल जाएंगे। लेकिन फ्रेंड्स आपको यहाँ पर से इन सभी में से कुछ भी नहीं करना है। फ्रेंड्स आपको सिंपली ऊपर में थ्री डॉट वाले ऑप्शन पर जाना है और उसे एक बार क्लिक कर देना है। जैसे ही आप इसे क्लिक करोगे आप देख सकते हो फ्रेंड्स आपके सामने कुछ इस तरह का पेज आ जाता है जहां पर आपको बहुत सारे ऑप्शन देखने को मिल जाएंगे। लेकिन फ्रेंड्स आपको यहां पर से सबसे नीचे में सेटिंग्स वाले ऑप्शन पर जाना है और उसे क्लिक कर देना है। जैसे आप उसे क्लिक करोगे फ्रेंड्स आप देख सकते हो आपको यहाँ पर से भी बहुत सारे ऑप्शन देखने को मिल जाएंगे। लेकिन फ्रेंड्स आपको यहाँ से भी कुछ भी नहीं करना है। सिंपली आपको यहाँ पर से अकाउंट वाले ऑप्शन पर जाना है और उसे एक बार क्लिक कर देना है। जैसे ही आप अकाउंट वाले ऑप्शन पर क्लिक करते हो आपके सामने कुछ इस तरह का पेज आ जाता है जहां पर से आपको कई सारे ऑप्शन देखने को मिल रहे होंगे। लेकिन फ्रेंड्स आपको यहां पर से प्राइवेसी वाले ऑप्शन पर जाना है और उसे क्लिक कर देना है। जैसे ही आप उसे क्लिक करोगे आप देख सकते हो गाइस आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आ जाता है और आपको यहाँ से भी बहुत सारे ऑप्शन देखने को मिल जाते हैं। लेकिन गाइस आप देख सकते हो यहाँ पर से आपको बहुत सारे ऑप्शन देखने को तो मिल ही रहे होंगे, लेकिन आपको पाँचवें नंबर पर रीड रिसिप्ट्स वाला ऑप्शन दिख जाएगा। फ्रेंड्स आप देख सकते हो ये इनेबल है। अगर आप यहाँ से इसे इनेबल करके रखते हो तो फ्रेंड्स अगर आप किसी का मैसेज रीड करोगे तो वो उसे पता चल जाएगा, क्योंकि उसके मैसेज के नीचे वो जो blue tick है वो आ जाएगा। अगर फ्रेंड्स आप इसे डिसेबल कर दोगे तो फ्रेंड्स इतना कर लेने के बाद गाइस अगर आपके फ़ोन पर अगर आपके फ़ोन पर कोई भी मैसेज करता है तो उस मैसेज को अगर आप रीड भी कर लोगे तो फ्रेंड्स उसको पता नहीं चलेगा, क्योंकि उसके भेजे हुए मैसेज के नीचे Blue tick नहीं आएगा और फ्रेंड्स उसे पता नहीं चलेगा कि आपने उसका मैसेज रीड किया है। और फ्रेंड्स आप आसानी से उसके मैसेज को रीड कर सकते हो और उसे पता बिल्कुल भी नहीं चलेगा। तो फ्रेंड्स कैसा लगा video आपको? I hope guys video आपको काफ़ी इंटरेस्टिंग और पसंद आया होगा। तो मिलते हैं कुछ ऐसे ही न्यू टॉपिक्स को लेकर, तब तक के लिए घर में रहिए, सेफ रहिए, टेक केयर, बाय।